नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं UFC fight night Marcin Tybura versus Tom Aspinall के बारे में। तो ufc fight night का मेन कार्ड स्टार्ट होने वाला है रात को साढ़े बारह बजे से, और इस मेन कार्ड को हम देख सकते हैं सोनी टेन टू टीवी चैनल पर, जियो टीवी पर और सोनी लिव ऐप पर। आज की नेक्स्ट फाइट वीडियो में बात करते हैं welterweight division fighter Colby Covington के बारे में। तो अभी तक ये चीज सबको पता लग गई होगी कि नवंबर इलेवेंथ UFC 295 Madison Square Garden में जो इवेंट होने वाला है, उधर ufc वर्क कर रही है welterweight champion Leon Edwards versus Colby Covington की फाइट बुक करवाने का। ufc 295 की already main event fight book हो गई है, जिधर Jon Jones versus Stipe Miocic fight करने वाले हैं। तो अगर लियोन एडवर्ड्स और Colby Covington की फाइट बुक होती है तो वो फाइट एक को मेन इवेंट फाइट होगी। इस अपडेट के कुछ ही टाइम बाद Colby Covington के इंटरव्यूज आए, जिधर उसने बात की Leon Edwards, Khamzat Chimaev, Islam Makhachev, Dustin Poirier और जॉन जोन्स के बारे में। अब ये इंटरव्यू काफी लंबा था, इसीलिए मेन की पॉइंट्स की बात करें तो लियोन एडवर्ड्स के बारे में Colby Covington का यह कहना था कि लियोन एडवर्ड्स के पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचता है बिसाइड्स कि वो इस फाइट को एक्सेप्ट कर ले। अगर लियोन एडवर्ड्स ने ऐसा नहीं किया तो ufc उसे स्ट्रिप करने वाली है। यानी कि Colby Covington का यह कहना है कि अगर लियोन एडवर्ड्स ने उसके साथ फाइट नहीं की तो ufc उसकी वेल्टरवेट बेल्ट को वापस ले लेगी। Colby Covington ने यह भी कहा कि उसके वर्सेस लियोन एडवर्ड्स की फाइट यूके में होने वाली थी, बट लियोन एडवर्ड्स ने इस फाइट को करने से मना कर दिया। लियोन एडवर्ड्स ने अपने ही फैंस को रॉब कर दिया ये फाइट ना करके, बट जब वो चैंपियन बनेगा तो वो डेफिनेटली यूके में जाकर अपनी बेल्ट को डिफेंड करने वाला है। अब इसके बाद Colby Covington और जॉन जोन्स के बारे में बात करें तो let me tell you, अपने यंग ईयर्स में Colby Covington और जॉन जोन्स रूममेट्स हुआ करते थे, बट अब ये दोनों एक दूसरे को जरा भी लाइक नहीं करते। तो इस रीसेंट इंटरव्यू में Colby Covington ने जॉन जोन्स के बारे में कहा कि ufc उसके वर्सेस लियोन एडवर्ड्स की फाइट ufc 295 में इसलिए करवाना चाहती है क्योंकि वो जॉन जोन्स पर जरा भी रिलाय नहीं कर सकते। ufc जॉन जोन्स पर जरा भी डिपेंड नहीं कर सकते क्योंकि पहले भी जॉन जोन्स ने ufc का पूरा इवेंट कैंसिल करवाया था। वो अनप्रोफेशनल है और उसने स्टीरॉइड्स लिए हैं। मे बी जॉन जोन्स इस फाइट से पहले टकीला के शॉट्स ले, कोकेन को यूज करके अपनी वाइफ को बीट करे और जेल में चल जाए। इसीलिए ufc चाहती है एक इन शॉर्ट फाइटर जो डेफिनेटली फाइट करेगा और पुल आउट नहीं करेगा, और उससे ज्यादा बेटर कंपनी फाइटर और कौन हो सकता है। Colby Covington ने यह भी कहा कि ufc 295 की प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो जॉन जोन्स से रियल क्वेश्चंस पूछेगा। वो जॉन जोन्स से पूछेगा कि वो पिकोग्राम्स क्या थे। जब जॉन जोन्स ने अपनी कार से प्रेग्नेंट लेडी को हिट किया था तब जॉन जोन्स के बैग में क्या था जिसकी वजह से वो इस सीन से भाग गया था। एक चीज तो कंफर्म है कि अगर जॉन जोन्स और Colby Covington एक ही स्टेज पर हुए तो ये मोमेंट काफी इंसेन होने वाली है।
You know the questions I'm gonna ask? I'm gonna ask him the questions that all the people want answered. What is a picogram, Johnny?
Hey, Johnny, who were the two girls that were in the back of your Bentley when you wrecked it in Vegas around that, that pole? I want the tough questions, guys. Hey, Johnny, what was in the bag when you hit the pregnant lady at the stoplight and you fled from the scene? Guys, it's gonna be freaking electric factory if you put me and him on the same stage. I mean, Leon can't hang on the same stage as me for that long, so you might as well have me and John on the same stage. And we know he's unreliable, so that's another, you know, that's two reasons why. So let's get this done. Let's go to Madison Square Garden, boys. What do you think?
और अब बात करते हैं Colby Covington ने क्या कहा lightweight champion Islam Makhachev के बारे में। तो Colby Covington ने यह कहा कि वो हंस रहा था जब उसने Islam Makhachev का ट्वीट देखा कि Islam Makhachev ने Leon Edwards को कॉल आउट किया फाइट के लिए। उसके अकॉर्डिंग Islam Makhachev का यह डेस्परेशन अटेम्प्ट था और वो UFC से बैक कर रहा था इस फाइट को करने के लिए, क्योंकि Islam Makhachev अफ्रेड है चार्ल्स ओलिवेरा के साथ फाइट करने में। अगर Islam Makhachev 170 आता है उसके साथ फाइट करने के लिए तो Islam Makhachev उसकी रेसलिंग के साथ हैंग नहीं कर सकता, वो डेफिनेटली उसके साथ स्ट्राइक नहीं कर सकता एंड देयरफॉर Islam Makhachev उसके लिए एक इजी फाइट है।
He, yeah, I, I love it, boys. I mean, if you look at the storylines, you know, you got the USA versus Russia angle. I think the fight sells. It's a big fight. You know, it's not a competitive fight. You know, I, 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 I win it going away. I, I beat him pillar to post. He can't hang with me in wrestling. He definitely can't strike with me. I, I trained the last guy that knocked him out in another southpaw that I trained to prepare for that fight. So, you know, it's just, it's an easy fight.
अब इसके बाद Dustin Poirier के बारे में Colby Covington का यह कहना था कि Dustin Poirier डर गया उसके साथ फाइट करने से। पहले Dustin Poirier बहुत बड़ी बातें बोल रहा था कि वो 170 पाउंड्स में आकर उसको बीट करेगा, बट जब ये फाइट एक्चुअली में वर्क होने लगी तो Dustin Poirier ने इस फाइट को करने से मना कर दिया। He is only talk and no walk. और अब बात करते हैं Colby Covington ने क्या कहा khamzat Chimaev के बारे में। तो बेसिकली इधर भी Colby Covington का यही कहना है कि khamzat Chimaev स्केर्ड था उसके साथ फाइट करने से। वो रेडी था khamzat Chimaev की हाइप को खत्म करने के लिए, बट khamzat Chimaev डर गया। khamzat Chimaev एक लिटिल डॉर्क है जो अनप्रोफेशनल है। khamzat Chimaev उसके साथ फाइट नहीं करना चाहता था, इसीलिए khamzat Chimaev इस डिवीजन से भाग गया। khamzat Chimaev भी ऑल टॉक है, बट वो भी प्रोफेशनली कॉन्ट्रैक्ट को साइन करके उसके साथ फाइट नहीं करता। अब khamzat Chimaev की बात चली है तो khamzat Chimaev ने ये वाला जिफ डाला और उसके कैप्शन में लिखा Paulo Costa you are dead. आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं Paddy Pimblett के रीसेंट इंटरव्यू के बारे में। तो रीसेंट क्यू एंड ए में Paddy Pimblett ने ये कहा कि वो जरा भी इंप्रेस नहीं हुआ इलिया Topuria की रीसेंट विन से। Paddy Pimblett ने ये कहा कि वो रियली लव करेगा इलिया Topuria के साथ the ultimate fighter में कोचेस बनने का। वो इलिया Topuria की परफॉर्मेंस से जरा भी इंप्रेस नहीं था, क्योंकि इलिया Topuria ऐसे फाइटर को भी फिनिश नहीं कर पाया जो कुछ ही टाइम बाद रिटायरमेंट ले लेगा। इलिया Topuria एक 39 ईयर ओल्ड फाइटर Josh Emmett को भी फिनिश नहीं कर पाया। इसके बाद Paddy Pimblett ने यह कहा कि अगर उसके वर्सेस Josh Emmett की फाइट होती है तो वो डेफिनेटली Josh Emmett को फिनिश कर देगा। तो रिसेंटली Josh Emmett ने Paddy Pimblett का रिप्लाई दिया है, जिधर Josh Emmett ने कहा कि वो रेडी है Paddy Pimblett के साथ फाइट करने के लिए, वो भी 154 लाइट वेट डिवीजन में। अब इस क्यू एंड ए में एक ऑकवर्ड और क्रिंज मोमेंट हुई जो काफी ज्यादा वायरल भी हो रही है, जिधर एक फैन ने Paddy Pimblett से पूछा कि क्या उसने मॉली मकैन के साथ नॉटी स्टफ किया है। ये क्वेश्चन काफी क्रिंज था और Paddy Pimblett ने इसका रिप्लाई देते हुए कहा कि मॉली मकैन एक लेस्बियन है। अब I am not sure कि मॉली मकैन सच में एक लेस्बियन है या फिर Paddy Pimblett ने उस क्वेश्चन को अवॉइड करने के लिए ये कहा।
My question is, have you and Molly shagged?
You do know Molly's a lesbian, lad, yeah?
Oh, <laughs> I'm sorry, yeah.
Yeah, yeah. Molly's a lesbian. She's got a fiance, lad, and I'm married. So.
Yeah, thank you so much, yeah.
Oh, yeah, really? Man.
आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं जैरेड कैननियर ने क्या कहा middleweight champion Israel Adesanya के बारे में और khamzat Chimaev के बारे में। तो जैरेड कैननियर ने अपने रीसेंट इंटरव्यू में बेसिकली ये कहा कि इसराइल अदेसान्या खुद से फाइटर्स को पिक कर रहा है कि उसके साथ कौन फाइट करेगा। वो एग्री करता था ड्रिकस डुप्लेसी और इसराइल अदेसान्या की फाइट से, बट अब वो इस चीज से डिसएग्री करता है कि इसराइल अदेसान्या अपनी नेक्स्ट फाइट करने वाला है शॉन स्ट्रिकलैंड से। जैरेड कैननियर का ये कहना है कि वो डेफिनेटली शॉन स्ट्रिकलैंड से आगे है और इसराइल अदेसान्या को उसके साथ फाइट करनी चाहिए थी, ना कि शॉन स्ट्रिकलैंड के अगेंस्ट। और अब बात करते हैं जैरेड कैननियर ने क्या कहा khamzat Chimaev के बारे में। तो रिसेंटली ये रूमर्स चल रहे थे कि मे बी khamzat Chimaev Jared Cannonier के साथ फाइट कर ले, बट अब ये चीज कंफर्म हो गई है कि khamzat Chimaev फाइट करने वाला है Paulo Costa के अगेंस्ट। तो इसके बारे में जैरेड कैननियर का ये कहना है कि वो सब बस एक रूमर्स थे, बट khamzat Chimaev से फाइट करना डेफिनेटली एक पॉसिबिलिटी बन सकती थी अगर UFC उसे कंफर्म करती कि khamzat Chimaev की फाइट के बाद उसकी नेक्स्ट फाइट होगी टाइटल शॉट के लिए। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं Islam Makhachev versus Charles Oliveira और Israel Adesanya versus Sean Strickland के बेटिंग ऑड्स के बारे में। UFC 294 अक्टूबर अबू धाबी में Islam Makhachev versus Charles Oliveira की फाइट होने वाली है, जिधर हम देख सकते हैं कि Islam Makhachev एक काफी बड़ा फेवरेट है, वेयरएज चार्ल्स ओलिवेरा अब एक बिग अंडरडॉग है। इसी के साथ khamzat Chimaev और Paulo Costa की बात करें तो khamzat Chimaev Islam Makhachev से भी बड़ा फेवरेट है और Paulo Costa Charles Oliveira से भी बड़ा अंडरडॉग है। Middleweight champion Israel Adesanya की potential next fight against Sean Strickland की बात करें तो इसराइल अदेसान्या और शॉन स्ट्रिकलैंड के बेटिंग ऑड्स भी सेम है as compare to Khamzat Chimaev और Paulo Costa के। इसी के साथ ये रही ufc fight night की मेन इवेंट और को main event face off video. So that's it for today guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।